C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा सात के सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतर्गत भूगोल की ध्वनि पाठ्यपुस्तक humara paryavaran. आइए अब सुनते हैं Adhyay 5। शीर्षक है जल। पृष्ठ संख्या 30। पांचवां अध्याय जल। जल के बारे में सोचने पर आपके मस्तिष्क में क्या चित्र बनते हैं? आप नदी, जलप्रपात, वर्षा की रिमझिम, अपने नल के जल के बारे में सोचने लगते हैं, है ना? बच्चे वर्षा से भरे गड्ढे में कागज की नाव तैराकर बहुत खुश होते हैं। दोपहर तक गड्ढे में जमा जल गायब हो जाता है। वह जल कहाँ चला जाता है? सूर्य के ताप के कारण जल वाष्पित हो जाता है। ठंडा होने पर जलवाष्प संघनित होकर बादलों का रूप ले लेता है। यहाँ से यह वर्षा, हिम अथवा सहिम वृष्टि के रूप में धरती या समुद्र पर नीचे गिरता है। जिस प्रक्रम में जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और महासागरों, वायुमंडल एवं धरती के बीच चक्कर लगाता रहता है, उसको जल चक्र कहते हैं। जल चक्र का चित्र चित्र संख्या 5.1 में दिया हुआ है। आइए एक नज़र डालते हैं इस चित्र पर। चित्र संख्या 5.1, शीर्षक है जल चक्र। और यहाँ पर जल चक्र का चित्र हम देख सकते हैं। पृथ्वी से आकाश तक का चित्र यहाँ पर है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं सबसे ऊपर संघनन। संघनन होने के बाद वर्षण या वर्षा होती है, वो और नीचे आती है और वहाँ से नीचे हम देखते हैं वाह, और उसके बाद वाष्पीकरण होता है। वाष्पीकरण के बाद फिर वही वाष्प ऊपर की ओर जाता है, यानी आकाश में, और वहाँ फिर से संघनन होता है। यही है जल चक्र। अब सुनते हैं पाठ। हमारी पृथ्वी थलशाला के समान है। जो जल शताब्दियों पूर्व उपस्थित था वही आज भी मौजूद है। जिस जल का प्रयोग आज हम हरियाणा के खेत में सिंचाई के लिए कर रहे हैं, हो सकता है वह जल सैकड़ों वर्ष पहले अमेज़न नदी में बहता हो। अलवण जल के मुख्य स्रोत नदी, ताल, सोते एवं हिमनद हैं। महासागरों एवं समुद्रों का जल लवणीय होता है, अर्थात खारा होता है। इसमें अधिकांश नमक सोडियम क्लोराइड या खाने में उपयोग किया जाने वाला नमक होता है।
इसी पृष्ठ पर दो बॉक्स और सबसे पहला बॉक्स उसका शीर्षक है शब्दावली और एक शब्द यहाँ दिया हुआ है, शब्द है थलशाला। तो आइए सुनते हैं थलशाला क्या है। थलशाला यह छोटे घर के पौधे रखने का कृत्रिम अहाता होता है। एक और बॉक्स और उस बॉक्स का शीर्षक है क्रियाकलाप और आपको जो क्रिया करनी है वो है अपनी थलशाला बनाएं। थलशाला, इसमें एक चित्र हम देखते हैं जो एक बोतल का चित्र है और उसके अंदर कुछ पौधे हैं। बोतल कह सकते हैं या जार कह सकते हैं। इसका वर्णन अब सुनते हैं। थलशाला, एक बड़े जार के एक चौथाई भाग में मिट्टी भरकर उसे अच्छी तरह दबा दें। इसके ऊपर ह्यूमस की एक पतली परत लगाएं। सबसे पहले बड़े पौधे लगाएं, तदुपरांत उसके चारों ओर छोटे पौधों को व्यवस्थित करें। इसमें जल की फुहार छिड़कें और जार को बंद कर दें। पत्तियों एवं मिट्टी के द्वारा वाष्पित जल संघनित होकर जल की बूंदों के रूप में नीचे गिरता है। पृष्ठ संख्या 31। पृष्ठ संख्या 31 में चित्र संख्या 5.2 है, जिसमें विश्व के सभी प्रमुख समुद्र, झीलें एवं नदियां दिखाई गई हैं। मानचित्र को ध्यान से देखें तो आपको सभी प्रमुख समुद्र, झीलें और नदियां इस मानचित्र के अंदर देखने को मिलेंगी। मानचित्र को ध्यान से देखें। पृष्ठ संख्या 32। आप सुनते हैं पाठ जल का वितरण। हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी की सतह का तीन चौथाई भाग जल से ढका हुआ है। जरा सोचो, यदि धरती पर थल की अपेक्षा जल अधिक है तो अनेक देशों में जल की कमी का सामना भला क्यों करना पड़ता है? क्या पृथ्वी पर मौजूद संपूर्ण जल हमारे लिए उपलब्ध है? इस तालिका में जल वितरण का प्रतिशत दिया हुआ है। आइए इस तालिका पर एक नजर डालते हैं। mahasagar में जल का कुल भाग सत्तानवे दशमलव तीन प्रतिशत है। बर्फ छत्रक में जल का कुल भाग शून्य दो दशमलव शून्य प्रतिशत है। भूमिगत जल, इसमें जल का कुल प्रतिशत है शून्य शून्य दशमलव छः आठ प्रतिशत। झीलों का अवलवण जल, और इसमें जल का प्रतिशत है शून्य दशमलव शून्य शून्य नौ प्रतिशत।
स्थानीय समुद्र एवं नमकीन झीलें, इनमें जल का कुल प्रतिशत पाया जाता है शून्य दशमलव शून्य शून्य नौ। वायुमंडल में जल का प्रतिशत कुछ इस प्रकार से है, यानी वायुमंडल में कुल शून्य दशमलव शून्य शून्य एक नौ प्रतिशत जल पाया जाता है। नदियाँ, नदियों में शून्य दशमलव शून्य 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 एक प्रतिशत जल पाया जाता है। इस सभी जल वितरण की तालिका का कुल योग सौ प्रतिशत बनता है। आपके लिए एक काम यहाँ पर करने के लिए साधारण क्रियाकलाप द्वारा जल के वितरण को प्रदर्शित किया जा सकता है। क्रियाकलाप बॉक्स देखें। आइए अब एक नजर डालते हैं क्रियाकलाप बॉक्स पर। क्रियाकलाप, दो लीटर जल लें। मान लें यह पृथ्वी की सतह पर जल की संपूर्ण मात्रा है। बर्तन से बारह चम्मच जल मापकर दूसरे कटोरे में रखें। बर्तन से जल निकालने के बाद शेष जल लवणीय जल को दर्शाता है, जो mahasagar एवं समुद्र में पाया जाता है। यह जल उपयोग के लिए उपयुक्त नहीं है। यह लवणीय जल यानी नमक युक्त जल होता है। कटोरे में निकालकर रखा गया बारह चम्मच जल पृथ्वी पर मौजूद संपूर्ण अलवण जल की मात्रा को दर्शाता है। चित्र में इस जल के वितरण को दर्शाया गया है। आप स्वयं देखें कि जल की कितनी मात्रा का उपभोग कर सकते हैं। अलवण जल का वितरण एक तस्वीर यहाँ पर दी हुई है और ये तस्वीर उसी वृत्तांत की है जो हमने अभी-अभी सुना। और यहाँ पर है नौ चम्मच बराबर बर्फ या छत्रक, दो चम्मच बराबर भौम जल, आधा चम्मच यानी अलवण जल की झीलें और एक बूंद यानी नदियाँ। इसी पृष्ठ पर दो बॉक्स हैं और इस समय आइए सुनते हैं इन बॉक्स में क्या लिखा है। सबसे पहला बॉक्स कहता है, क्या आप जानते हैं? और यहाँ लिखा है, लवणता एक हजार ग्राम जल में मौजूद नमक की मात्रा होती है। mahasagar की औसत लवणता पैंतीस भाग प्रति हजार ग्राम है। दूसरा बॉक्स, और दूसरे बॉक्स का भी शीर्षक है, क्या आप जानते हैं? और यहाँ पर जो बात हमें जाननी है वो ये है, इसराइल के मृत सागर में 340 ग्राम प्रति लीटर लवणता होती है। तैराक इसमें प्लव कर सकते हैं या तैर सकते हैं, क्योंकि नमक की अधिकता इसे सघन बना देती है। अब सुनते हैं पाठ। जीवन के लिए जल आवश्यक है। प्यासे होने पर केवल जल ही हमारी प्यास बुझा सकता है। ऐसे में क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि लापरवाही से जल का उपयोग करने पर हम बहुमूल्य संसाधन को बर्बाद करते हैं? पृष्ठ संख्या तैंतीस।
पृष्ठ संख्या 33 में सबसे पहले हम देखते हैं कुछ अखबारों की कतरनें और इन अखबारों की कतरनों में न्यूज़ आइटम्स हैं और आइए इसके शीर्षक को पहले देखते हैं। सबसे पहला शीर्षक, more than just a problem. दूसरा शीर्षक है द वाटर यू ड्रिंक. तीसरा शीर्षक है कोपिंग विद वाटर स्केर्सिटी। चौथा शीर्षक water scenario in urban India and Delhi. नीचे देखेंगे और एक और न्यूज़ आइटम यहाँ पर हमारे सामने है, उसका शीर्षक है many major rivers in danger of drying out. और एक कैप्शन यहाँ पर और, Ganga among ten dying rivers. इस, इन न्यूज़ आइटम्स को देखकर या इन कैप्शंस को देखकर साथियों आपको समझ में आ गया होगा कि ये जल की समस्या के बारे में दर्शाता है। कुछ प्रश्न यहाँ पर हैं और सबसे पहला प्रश्न, जल हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है? दूसरा, जल संरक्षण की कुछ विधियाँ सुझाइए। क, अपने घर में और ख, स्कूल में। आप सुनते हैं पाठ और पाठ से पहले एक बॉक्स और इसी पृष्ठ पर और इसका शीर्षक है, क्या आप जानते हैं? 22 मार्च विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है, जब जल संरक्षण की विभिन्न विधियों को प्रबलित किया जाता है। और अब सुनते हैं पाठ। महासागरीय परिसंचरण। समुद्री तट पर नंगे पैर चलने से कुछ जादुई सी अनुभूति होती है। पुलिन पर नम बालू, ठंडी पवन, समुद्री पक्षी, वायु में लवणीय गंध एवं लहरों का संगीत, सब कुछ सम्मोहित करने वाला प्रतीत होता है। ताल एवं झील के शांत जल के विपरीत महासागरीय जल हमेशा गतिमान रहता है। यह कभी शांत नहीं रहता। महासागरों की गतियों को इस प्रकार वर्गीकृत कर सकते हैं, जैसे तरंगे, jwaar, भाटा एवं धाराएँ। इसी पृष्ठ पर आ, एक चित्र है, चित्र संख्या 5.3 और ये प्रशांत mahasagar का चित्र है। पृष्ठ संख्या 34। इस पृष्ठ में सबसे पहले दो बॉक्स और उसके बाद हम सुनेंगे पाठ। पहला बॉक्स, क्या आप जानते हैं जब समुद्री सतह पर पवन बहती है तब तरंगें उत्पन्न होती हैं। जितनी ही तेज पवन बहती है तरंगें भी उतनी ही बड़ी होती जाती हैं। दूसरा बॉक्स, क्या आप जानते हैं सुनामी जापानी भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ है पोताश्रय तरंगें, क्योंकि सुनामी आने पर पोताश्रय या बंदरगाह नष्ट हो जाते हैं।
और अब सुनते हैं पाठ। तरंगे। समुद्र तट पर गेंद से खेलते समय जब गेंद जल में गिर जाती है तो क्या होता है? यह दृश्य बहुत ही मनोरंजक होता है कि कैसे तरंगों के साथ गेंद तट पर वापस लौट जाती है। जब महासागरीय सतह पर जल लगातार उठता और गिरता रहता है तो उसे तरंगें कहते हैं। इसी के नीचे चित्र संख्या 5.4 जिसमें तरंगों का चित्र है और यहाँ पर समुद्र की मचलती लहरों को दिखाया गया है। अब सुनते हैं पाठ। तूफान में तेज वायु चलने पर विशाल तरंगें उत्पन्न होती हैं। इनके कारण अत्यधिक विनाश हो सकता है। भूकंप, ज्वालामुखी उद्गार या जल के नीचे भूस्खलन के कारण महासागरीय जल अत्यधिक विस्थापित होता है। इसके परिणाम स्वरूप 15 मीटर तक की ऊंचाई वाली विशाल ज्वारीय तरंगें उठ सकती हैं, जिसे सुनामी कहते हैं। अब तक का सबसे विशाल सुनामी 150 मीटर मापा गया था। ये तरंगें 700 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक की गति से चलती हैं। 2004 में सुनामी से भारत के तटीय क्षेत्रों में अत्यधिक विनाश हुआ था। सुनामी के बाद अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में इंदिरा पॉइंट डूब गया था। और इसी पृष्ठ पर अब एक बॉक्स, और बॉक्स का शीर्षक है सुनामी, पृथ्वी का तांडव। आइए सुनते हैं। 26 दिसंबर 2004 को हिंद mahasagar में सुनामी तरंगों अथवा पोताश्रय तरंगों के कारण अत्यधिक विनाश हुआ। यह तरंगें उस भूकंप का परिणाम थीं जिसका अधिकेंद्र सुमात्रा की पश्चिमी सीमा पर था। इस भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर 9.0 मापी गई थी। भारतीय प्लेट बर्मा प्लेट के नीचे धंस गई थी और समुद्र तल में अकस्मात गति उत्पन्न हो गई। इस कारण यह भूकंप आया। महासागरीय तल लगभग 10 से 20 मीटर तक विस्थापित हो गया और नीचे की दिशा में झुक गया। इस विस्थापन के कारण निर्मित अंतराल को भरने के लिए विशाल मात्रा में महासागरीय जल उसी ओर बहने लगा। फलस्वरूप दक्षिणी एवं दक्षिण पूर्वी एशिया के समुद्री तटों से जल घटने लगा। भारतीय प्लेट के बर्मा की प्लेट के नीचे चले जाने पर जल वापस समुद्र तट की ओर लौटा। यह सुनामी लगभग 800 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से आया, जिसकी तुलना व्यावसायिक वायुयानों की गति से की जा सकती है। और इसके परिणाम स्वरूप हिंद mahasagar के कुछ द्वीप पूर्णतः डूब गए। पृष्ठ संख्या 35।
भारतीय सीमा का धुर दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है, पूरी तरह से डूब गया। जब सुमात्रा में भूकंप के अधिकेंद्र से तरंगें सुमात्रा की तरफ से अंडमान द्वीप समूह एवं श्रीलंका की ओर बढ़ीं, तरंगों की लंबाई कम हो गई। जल की गहराई भी कम होने के साथ-साथ इनकी गति भी 700 से 900 किलोमीटर प्रति घंटे से 70 किलोमीटर घंटे तक कम हो गई। समुद्र तट से सुनामी तरंगें 3 किलोमीटर तक की गहराई तक गईं, जिसके फलस्वरूप दस हजार से भी अधिक लोगों की मृत्यु हो गई और एक लाख से अधिक घर प्रभावित हुए। भारत में आंध्र प्रदेश के तटीय प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, पुदुचेरी तथा अंडमान और निकोबार द्वीप सर्वाधिक प्रभावित हुए। यद्यपि पहले से भूकंप का अनुमान लगाना संभव नहीं है, फिर भी बड़ी सुनामी के संकेत तीन घंटे पहले मिल सकते हैं। प्रशांत mahasagar में प्राथमिक चेतावनी की ऐसी प्रणालियाँ क्रियाशील हैं, लेकिन हिंद mahasagar में ये सुविधाएँ नहीं हैं। प्रशांत mahasagar की तुलना में हिंद mahasagar में सुनामी कभी-कभी ही आती है, क्योंकि यहाँ भूकंपी क्रिया बहुत कम होती है। यहाँ दो चित्र दिए गए हैं और ये चित्र दिखाते हैं कि तमिलनाडु के तट पर सुनामी द्वारा विनाश किस प्रकार हुआ था। यहाँ टूटे हुए घर और उखड़े हुए पेड़ और जल की ऊंची-ऊंची तरंगों को देखा जा सकता है जो तट की तरफ बढ़ रही हैं। और अब सुनते हैं पाठ। दिसंबर 2004 में जिस सुनामी ने दक्षिण एवं दक्षिण पूर्वी एशिया के तटों पर तबाही मचाई, वह पिछले कई सौ वर्षों की सर्वाधिक विनाशकारी सुनामी थी। हिंद mahasagar में निरीक्षण, आरंभिक चेतावनी की प्रणालियों एवं हिंद mahasagar के तटीय निवासियों में जागरूकता की कमी के कारण जीवन एवं संपत्ति की अत्यधिक क्षति हुई। सुनामी आने का प्रथम संकेत यह होता है कि तटीय क्षेत्र से जल में तेजी से कमी आती है और फिर विनाशकारी तरंगें उठने लगती हैं। जब तट पर ऐसा हुआ था तो लोग ऊंचे स्थानों पर न जाकर उस अचंभे को देखने के लिए तट पर एकत्र होने लगे। इसके फलस्वरूप जब सुनामी की विशाल तरंग आई तो बड़ी संख्या में उत्सुक खड़े दर्शकों की मृत्यु हो गई। jwaar भाटा। दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना एवं गिरना jwaar भाटा कहलाता है। जब सर्वाधिक ऊंचाई तक उठकर जल तट के बड़े हिस्से को डुबो देता है, तब उसे jwaar कहते हैं। और जब जल अपने निम्नतम स्तर तक आ जाता है एवं तट से पीछे चला जाता है तो उसे भाटा कहते हैं।
पृष्ठ संख्या 36। इस पृष्ठ संख्या 36 में सबसे पहले चित्र संख्या 5.5 और ये लघु jwaar भाटा एवं बृहद jwaar भाटा के चित्र को दर्शाता है। सबसे पहले इस चित्र में दिखाया गया है लघु jwaar भाटा, जिसमें चित्र में हम देख सकते हैं कि सूर्य और पृथ्वी समानांतर यानी एक पंक्ति में है और चंद्रमा पृथ्वी के ऊपर है। बृहत jwaar भाटा में हम देख सकते हैं जो सबसे पहला चित्र है और वो चित्र है उसमें सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों समानांतर पंक्तियों में हैं। और नीचे और एक चित्र है और इस चित्र में सूर्य और पृथ्वी और चंद्रमा ये तीनों समानांतर पंक्ति में हैं। अब आइए सुनते हैं पाठ। सूर्य एवं चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर jwaar भाटे आते हैं। जब पृथ्वी का जल चंद्रमा के निकट होता है, उस समय चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल से जल अभिकर्षित होता है, जिसके कारण उच्च jwaar आते हैं। पूर्णिमा एवं अमावस्या के दिनों में सूर्य, चंद्रमा एवं पृथ्वी तीनों एक सीध में होते हैं और इस समय सबसे ऊंचे jwaar उठते हैं। इस jwaar को वृहत jwaar कहते हैं। लेकिन जब चांद अपने प्रथम और अंतिम चतुर्थांश में होता है तो चांद एवं सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल विपरीत दिशाओं से महासागरीय जल पर पड़ता है। परिणाम स्वरूप निम्न jwaar भाटा आता है। ऐसे jwaar को लघु jwaar भाटा कहते हैं। उच्च jwaar नौ संचालन में सहायक होता है। ये जल स्तर को तट की ऊंचाई तक पहुंचाते हैं। ये जहाज को बंदरगाह तक पहुंचाने में सहायक होते हैं। उच्च jwaar मछली पकड़ने में भी मदद करते हैं। उच्च jwaar के दौरान अनेक मछलियां तट के निकट आ जाती हैं। इसके फलस्वरूप मछुआरे बिना कठिनाई के मछलियां पकड़ पाते हैं। कुछ स्थानों पर jwaar भाटे से होने वाले जल के उतार चढ़ाव का उपयोग विद्युत उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। महासागरीय धाराएं। महासागरीय धाराएं निश्चित दिशा में महासागरीय सतह पर नियमित रूप से बहने वाली जल की धाराएं होती हैं। महासागरीय धाराएं गर्म या ठंडी दोनों हो सकती हैं। सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएं भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती हैं एवं ध्रुवों की ओर प्रवाहित होती हैं। ठंडी धाराएं ध्रुवों एवं उच्च अक्षांशों से उष्ण कटिबंधीय या निम्न अक्षांशों की ओर प्रवाहित होती हैं। लेब्राडोर महासागरीय धाराएं शीत जल धाराएं होती हैं, जबकि गल्फ स्ट्रीम गर्म जल धाराएं होती हैं। महासागरीय धाराएं किसी क्षेत्र के तापमान को प्रभावित करती हैं। गर्म धाराओं से स्थलीय जल का तापमान भी गर्म हो जाता है।
जिस स्थान पर गर्म एवं शीत जल धाराएँ मिलती हैं, वह स्थान विश्व भर में सर्वोत्तम मत्स्यन क्षेत्र माना जाता है, यानी यह स्थान मछलियाँ पकड़ने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होता है। जापान के आसपास एवं उत्तर अमेरिका के पूर्वी तट पर इसके कुछ उदाहरण हैं। अब इसी पृष्ठ संख्या 36 पर एक बॉक्स, और बॉक्स का शीर्षक है क्रियाकलाप, और वो क्रियाकलाप है, एक बाल्टी को नल के पानी से तीन चौथाई भरें। बाल्टी के एक ओर निमज्जन छड़ डालकर पानी को गर्म करें। दूसरी ओर फ्रिज से निकली बर्फ डालें। एक बूंद लाल स्याही डालकर संवहन की प्रक्रिया द्वारा धारा के मार्ग का निरीक्षण कीजिए। पृष्ठ संख्या सैंतीस। पृष्ठ संख्या सैंतीस में सबसे पहले एक मानचित्र, और ये मानचित्र है चित्र संख्या 5.6 पर, और इस मानचित्र में हम महासागरीय जल धाराओं को देख सकते हैं। शीर्षक है महासागरीय धाराएँ, और इस चित्र में मुख्य रूप से यदि देखें तो हमें दिखाई पड़ती हैं अलास्का धारा, उत्तरी प्रशांत अपवाह, उत्तरी विषुवतीय धारा, विषुवतीय विपरीत धारा, दक्षिणी विषुवतीय धारा और पश्चिमी वायु अपवाह। ये धारा हमें प्रशांत mahasagar में दिखती हैं। अब आते हैं अटलांटिक mahasagar में, उत्तरी अटलांटिक mahasagar. इसमें हमें दिखाई पड़ रहा है उत्तरी अटलांटिक अपवाह, गल्फ स्ट्रीम, कैनरीज धारा, उत्तरी विषुवतीय धारा, इक्वाडोर विपरीत धारा, ब्राजीलियन धारा, दक्षिणी विषुवतीय धारा और पश्चिमी वायु अपवाह। और अब आते हैं हिंद mahasagar में। हिंद mahasagar में हम देख सकते हैं विषुवतीय विपरीत धारा, दक्षिणी विषुवतीय धारा और पश्चिमी ऑस्ट्रेलियन धारा, और साथ ही साथ पश्चिमी वायु अपवाह भी हम यहाँ पर देख सकते हैं। और अब आते हैं फिर से प्रशांत mahasagar की ओर। यहाँ हमें दिखाई पड़ता है विषुवतीय वृत्त और क्यूरेशियो धारा और आवासीय धारा। सुनते हैं पाठ। जहाँ गर्म एवं ठंडी जलधाराएँ मिलती हैं वहाँ कोहरे वाला मौसम बनता है। इसके फलस्वरूप नौ संचालन में या जहाज चलाने में बाधा उत्पन्न होती है। प्रश्न अभ्यास। इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, वर्षण क्या है? ख, जल चक्र क्या है? ग, लहरों की ऊंचाई प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? घ, महासागरीय जल की गति को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? च, jwaar भाटा क्या है तथा ये कैसे उत्पन्न होते हैं? छ, महासागरीय धाराएँ क्या हैं?
दो, कारण बताइए। क, समुद्री जल नमकीन होता है। क्यों? ख, जल की गुणवत्ता का ह्रास हो रहा है। क्यों? पृष्ठ संख्या अड़तीस। तीन, सही उत्तर बताइए। और साथियों, यहाँ पर पिछले अध्यायों की तरह एक प्रश्न और उसके साथ तीन विकल्प दिए हुए हैं। आइए सुनते हैं सबसे पहला प्रश्न। क, वह प्रक्रम जिसमें जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और mahasagar वायुमंडल एवं स्थल के बीच चक्कर लगाता रहता है। विकल्प है पहला जलक्रम, दूसरा jwaar भाटा और तीसरा महासागरीय धाराएँ। ख, सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएँ उत्पन्न होती हैं। विकल्प है एक, ध्रुवों के निकट, दो, भूमध्य रेखा के निकट, तीन, दोनों में से कोई नहीं। ग, दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना एवं गिरना कहलाता है। एक, jwaar भाटा, दो, महासागरीय धाराएँ और तीन, तरंगें। चार, यहाँ दो स्तंभ दिए हुए हैं और आपको दोनों स्तंभों के बीच में मिलान करना है। आइए सुनते हैं सबसे पहले पहला स्तंभ। क, कैस्पियन सागर, ख, jwaar भाटा, ग, सुनामी, घ, महासागरीय धाराएँ। और दूसरे स्तंभ में विकल्प दिए हुए हैं जिसका आपको पहले स्तंभ से मिलान करना है और दूसरे स्तंभ में विकल्प इस प्रकार से हैं। एक, विशालतम झील, दो, जल में आवधिक चढ़ाव एवं उतार, तीन, तीव्र भूकंपी तरंगें, चार, निश्चित मार्ग में प्रवाहित होने वाली जलधाराएँ, पाँच, जल चक्र। पाँच, आओ खेलें, जासूस बनिए। क, यहाँ दिए गए अंग्रेजी के प्रत्येक वाक्य में एक नदी का नाम ढूंढें। Example, Mandira Vijaya Lakshmi and Surinder are my best friends. और यहाँ पर आप देखेंगे महिंद्रा और विजया लक्ष्मी, इन दो शब्दों में जो अंतिम शब्द है और जो पहला शब्द है वो बोल्ड दिया हुआ है, और महिंद्रा यानी आखिरी दो शब्द होंगे आर ए और विजया लक्ष्मी उसके शुरू के शब्द होंगे वी आई, तो आर ए वी आई यानी रावी, रावी एक नदी का नाम है। तो आइए अब कुछ शब्दों को देखते हैं। A, the snake charmers busty stables where horses are housed and the piles of wood all caught fire accidentally.
Hint, another name for river Brahmaputra. आपको इस वाक्य में ब्रह्मपुत्र नदी का नाम ढूंढना है। B. The conference manager put pad, material for reading and a pencil for each participant. Hint, a distributary on the Ganges Brahmaputra delta. आपको यहाँ पर गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा पर एक डिस्ट्रीब्यूटरी या वितरिका का नाम ढूंढना है। C. Either jealousy or anger cause a person's fall. Hint, name of a juicy fruit. इस वाक्य में आपको एक रसदार फल का नाम ढूंढना है। C. Bhavani germinated the seeds in a pot. Hint, look for her in West Africa. E. I am a zonal champion now, declared the excited athlete. Hint, the river that has the biggest basin in the world. F. The tiffin box rolled down and all the food fell in dusty pot holes. Hint, rises in India and journeys through Pakistan. G. Malini leaned against the pole when she felt that she was going to faint. Hint, her delta in Egypt is famous. H. Samantha mesmerized everybody with her magic tricks. Hint, London is situated on her estuary. I. In this neighborhood, please don't yell. Owners of these houses like to have peace, warned my father when we moved into our new flat. Hint, color. That means find out the name of a color. J. Where the following words mark on go in, said the teacher to the little boy in KG class. Hint, rhymes with bongo. Now make some more on your own and ask your classmates to spot the hidden name. You can do this with any name, that of a lake, mountains, trees, fruits, schools, items, etc. जासूसी करते रहिए। ख। एटलस की सहायता से 5.1 में खोजी गई सभी नदियों को विश्व के रूपरेखा मानचित्र में बनाइए। यहाँ पांचवां अध्याय, जिसका शीर्षक था जल, समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे humara paryavaran ध्वनि पाठ्य पुस्तक का पांचवां अध्याय, शीर्षक था जल। वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग शानू मुक्सीम, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.